DIVINE INTERVENTION शब्द कहाँ से आया? Where does DIVINE INTERVENTION come from? ये पूछा है सवाल रूपाली ने। तो आज एक बार फिर से DIVINE INTERVENTION पर थोड़ी सी नॉलेज आप बढ़ा लीजिए। DIVINE INTERVENTION का एक और एग्जाम्पल ये है कि जैसे एयरप्लेन में 350 पैसेंजर्स थे और लैंडिंग के दौरान प्लेन इम्बैलेंस हो गया और ब्लास्ट हो गया, दो टुकड़ों में टूटकर धरती पर गिर गया। 349 पैसेंजर्स तो मारे जाते हैं बट एक व्यक्ति बचता है। तो क्या है ये? ये बचता है मिरेकुलसली। वो मिरेकल क्या है? वो मिरेकल ही तो DIVINE INTERVENTION है। अच्छा, ये हो सकता है कि ये इंसान बहुत ही प्योर पायस एनर्जी का रहा हो जो बच गया है, तब उस पर डिवाइन की विशेष कृपा हुई हो, यही DIVINE INTERVENTION या मिरेकल मानकर चल सकते हैं। लेकिन ये भी तो हो सकता है कि ये फ्रॉड, छल कपट, ब्लैक मैजिक, वशीकरण एट्सेट्रा, पाप कम करने वाला और समथिंग कुछ गबन किया हो, किसी का पैसा मार के भागा हो, बहुत ही बड़ा इसने गलत काम किया हो, तो फिर उस पर DIVINE INTERVENTION या डिवाइन की कृपा किस तरह से हो गई? ईश्वर ने उसे राइट डायरेक्शन में लाने के लिए ये मिरेकल किया ताकि उसकी स्पिरिचुअल अवेकनिंग अचानक से हो सके। ऐसे कैसे? फिर तो सभी क्रिमिनल्स पर होने लग जाएगा। नहीं नहीं, ऐसा नहीं है। इसका मतलब ये है कि कई बार क्या होता है कि प्योर पायस अच्छी सोल भी उसको अच्छा बचपन, अच्छा टीचिंग, अच्छे पेरेंट्स, अच्छा माहौल, एनवायरनमेंट नहीं मिला होता तो वो गलत संगति में पड़ जाता है। बट उसकी आत्मा हमेशा ये कहती है कि नहीं, मुझे कुछ अच्छा करना है, लेकिन जो ये एनवायरनमेंट है और उनको जो सीख मिली होती है वो ये ही गलत काम करने पर उकसाती रहती है। तो मन कहता है कि कुछ अच्छा कर ले, लेकिन अच्छा करने से उन्हें लगता है मैं भूखा मर जाऊँगा, तो इसीलिए वो गलत काम में अटक जाते हैं। तो यहाँ पर फिर DIVINE INTERVENTION होती है उस ऐसे गलत व्यक्ति पर जो कि आपको लगेगा कि यार ये तो बहुत ही बदमाश था, ये वाली चीज़। तभी तो आपने वो स्टोरीज भी देखी और सुनी है पंचतंत्र की कि अंगुलीमाल डाकू था और वो एक साधु बन गया। कैसे परिवर्तित होता है हृदय परिवर्तन? यही तो पर्सपेक्टिव होता है। हृदय कैसे बदलता है? हृदय तो वही रहता है, दिल तो वही रहता है, बट एक्चुअली क्या है, आपकी थर्ड आई ओपन होती है, आपका विजन बदल जाता है। अब जैसा कि विजन एंड मिरेकल्स को भी DIVINE INTERVENTION के तौर पर देखा जाता है, जैसे विजन में दिखा वैसा हो गया। तो फोर्टीन्थ सेंचुरी में प्रोविडेंस शब्द का यूज़ होता था। वीडियो को पूरा सुनिएगा, बहुत ही अच्छी नॉलेज, नॉलेजेबल आपको वीडियो लगेगी अगर आप DIVINE INTERVENTION पर थोड़ा सा जानना चाहते हैं तो। तो फोर्टीन्थ सेंचुरी में प्रोविडेंस शब्द का यूज़ होता था, इसका मतलब है the forcing care and guidance of God. फिर सेवनटीन्थ सेंचुरी में डिवाइन प्रोविडेंस शब्द का खूब चलन में रहा और फिर एट अठारह सौ की शुरुआत में एक पर्टिकुलर फेज जिसे DIVINE INTERVENTION अक्सर इस्तेमाल किए जाने लगा, जिसे DIVINE INTERVENTION अब तक जानते हैं ना, तो ये 1800 की ईस्वी की शुरुआत से शुरू हो गया था।
ये हुआ था क्रिश्चियन रिलीजन में। तो इसका अर्थ था कि भगवान का इंसानों को किसी तरह की कैलेमिटी से अचानक बचा लेना, जहाँ बचने की उम्मीद ज़ीरो परसेंट हो। और by the early twenty century divine intervention शब्द को एक सुप्रीम पावर को समझाने और ईश्वरीय ताकत को डिस्क्राइब करने और एक ग्रेटर फोर्स को जो इंसान को सही डायरेक्शन दिखाने का मिरेकुलसली काम करती है, वो भी तब जब कोई उम्मीद ही ना हो। इस पर एक मूवी भी बनी हुई है, अगर आप देखना चाहें तो, DIVINE INTERVENTION पर। उसका नाम ही यही है, DIVINE INTERVENTION मूवी। अगर आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे तो मिल जाएगी। नाम है पैलेस्टीन डायरेक्टर एलिया सुलेमान, 2002 पर बनी हुई है ये वीडियो, नाम है DIVINE INTERVENTION। तो आप डायरेक्टर का भी नाम लिखेंगे तो ही आपको करेक्ट वीडियो और मूवी आपको देखने को मिलेगी और आप समझ सकें तो बहुत ही अच्छी बात है, बहुत ही हायर लेवल की बात है ये। तो हु यूजेस DIVINE INTERVENTION, ये बात को भी थोड़ा सा और समझ लेते हैं। थैंक यू सो मच मेरे साथ अभी तक जुड़े रहने के लिए। DIVINE INTERVENTION शब्द theoretically and philosophically and literary presentation और टेक्स्ट के रूप में यूज होता है। किस लिए होता है? ताकि फेथ पर विश्वास किया जा सके या इन शब्दों पर विचार करके हमसे बड़ी कोई एक शक्ति है, इस कॉन्सेप्ट को समझाया जा सके। नहीं तो हर इंसान ये कहता है मैं ही बड़ा हूँ, मैं ही चलाता हूँ, मैं ही पृथ्वी घुमाता हूँ। तो इस ईगो से भी उसको छुटकारा दिलाया जा सके, इसीलिए DIVINE INTERVENTION शब्द का यूज़ होता है। रिलीजियस लोग DIVINE INTERVENTION को इसलिए भी यूज़ करते हैं ताकि ये बताया जा सके कि मैं किसी भयंकर मुसीबत में था और कैसे चमत्कार हो गया। मतलब ऐसी मुसीबत थी कि मैं मर ही सकता था, लेकिन फिर भी मैं बचकर आ गया। ऐसे उदाहरण आपको आसपास कहीं ना कहीं ज़रूर आपको देखने सुनने को मिले होंगे, इवन आपने अपनी लाइफ में भी महसूस किया होगा। कोलिक्वियल स्पीच एंड राइटिंग में DIVINE INTERVENTION शब्द का प्रयोग मेटाफोर के रूप में किया जाता है कि अचानक डिवाइन टाइम पर सही टाइम का मिरेकुलसली पूरा हो जाना। इस शब्द को फ्रेज के रूप में भी यूज किया जाता है ताकि अपनी बात समझाई जा सके कि नामुमकिन काम कैसे मुमकिन बन गया by the grace of God. Like अगर आप मान लीजिए आपके फादर मान ही नहीं रहते शादी के लिए, तो आप इस फ्रेज को इस तरह से यूज करेंगे, Unless by divine intervention my dad changed his mind, I won't be going to marry that guy. DIVINE INTERVENTION कुछ चमत्कार हुआ, मेरे पापा तो मान ही नहीं रहे थे, लेकिन फिर भी मेरे पापा मान गए और मेरी शादी उससे हो गई।
तो DIVINE INTERVENTION किसी रिलीजन से बंधा हुआ नहीं है, क्योंकि जैसे कि मैंने कहा कि क्रिश्चियनिटी में ये वाला शब्द यूज़ होने लगा। तो Christian, Jewish, Hindu God, Jewish God, Christian God सब एक ही हैं, इवन एंजल्स भी। इनकी अपनी अपनी आर्मी होती है, जैसे वक्त पड़ा, जैसे जिसकी पुकार आई, वैसे वैसे उस तरह की शक्तियाँ उस समय हाजिर हो जाती हैं और काम करने लगती हैं। सिंपल लैंग्वेज में एक बार फिर से अंत में यही बताऊँगी कि DIVINE INTERVENTION को क्लियर करने के लिए कि DIVINE INTERVENTION is a miracle और एक्ट ऑफ गॉड और gods you can say that causes something good to happen और stops something bad from happening. Thank you so much. All the best.